Welcome back to my channel Easy Life with Varsha. आज मैं आप सबको बताने वाली हूँ कि जिनके बाल वाइट हो रहे हैं तो वो अपने बालों को वाइट होने से कैसे रोक सकते हैं। मेरे पास एक ऑयल है, जो ऑयल मेरी मॉम बनाती हैं, बनाती इन द सेंस कि मेरे बालों में उन्होंने यूज़ किया था जब मेरे बाल वाइट होने स्टार्ट हुए थे एट्थ स्टैंडर्ड में, और मेरे बाल वाइट होने बंद हो गए थे, सफ़ेद होने बंद हो गए थे। उसके बाद मेरे बाल सफ़ेद नहीं हुए। जो बाल मेरे सफ़ेद हुए थे वो तो थे, वो तो हैं, बट उससे ज़्यादा नहीं हुए, वहीं के वहीं हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना ये आप सबसे शेयर करूँ मैं। तो मेरे पास है ये coconut oil, ये है नारियल का तेल, सिंपल नारियल का तेल आप एक कटोरी में निकाल लीजिए और उसके बाद आपको इसमें डालना है दो तीन चम्मच मेथी दाने। मतलब नारियल का तेल, अगर आप एक कटोरी नारियल का तेल लेते हो तो उसमें दो तीन चम्मच मेथी के दाने डालने हैं और उसमें डालना है छड़ीला। छड़ीला आप सबको देखो मैं दिखा देती हूँ, ये है मसाले हैं, ये मसाले होते हैं, इसको Stone flower भी बोलते हैं इंग्लिश में। तो इसको आप डाल दीजिए चार से पाँच उस ऑयल में और इन सबको एक चीनी मिट्टी के जार में डालकर धूप में रख दीजिए करीब एक हफ्ते के लिए। तीन से चार, अगर बहुत तेज़ धूप हो रही है तो तीन से चार दिन में देखेंगे कि आप ऑयल का कलर जो है वो थोड़ा चेंज हो चुका है। तो इसको अच्छे से धूप लग जाने दीजिए। अगर आपके पास चीनी मिट्टी का जार नहीं है तो किसी भी प्लास्टिक बॉटल में भी भर सकते हैं, लेकिन चीनी मिट्टी का जार बेस्ट है। तो आप इसको उसमें रख दीजिए और इसको धूप में रख दीजिए एक हफ्ते के लिए। अगर बहुत तेज़ धूप है तो तीन चार दिन में हो जाता है। उसके बाद आप इसको छान लीजिए और किसी बॉटल में भर लीजिए। इसके बाद आप जब भी बालों में तेल लगाते हैं तो यही तेल लगाइए। मतलब जब भी आप बालों में ऑयलिंग करते हैं तो आप यही तेल लगाइए, इससे कोई नुकसान नहीं है। मेथी बालों के लिए बहुत अच्छा होता है, आपको पता है। छड़ीला बालों की ग्रोथ के लिए बहुत अच्छा होता है, बाल लंबे होते हैं इससे। नारियल तेल तो आप वैसे भी यूज़ करते हैं, वो भी बालों के लिए बहुत अच्छा है। तो आप इन तीनों चीज़ों को मिला लीजिए धूप में रख के, उसके बाद आप लगाइए, देखिए आपके बाल पकने बंद हो जाएंगे, सफ़ेद होने बंद हो जाएंगे। जितने बाल आपके वाइट हैं वो वाइट रहेंगे, लेकिन उससे ज़्यादा नहीं होंगे। और अगर आपके पास बालों को काला करने का कोई नुस्खा है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मुझे भी बताइए। तो मेरे जितने वाइट हो चुके हैं मैं उसको भी आ, मैं भी यूज़ करके देखती हूँ, लेकिन आप इसको यूज़ कीजिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपके लिए ये फ़ायदेमंद रहा, आपको बाल आपके कैसे हैं। तो प्लीज़ मुझे कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। घंटी के बटन को दबाना मत भूलना। Thank you for watching.